माननीय संजय जी और आप सभी पत्रकारों को कि इस महत्वपूर्ण विषय पे एक शॉर्ट नोटिस पे आप लोग आज यहाँ पे उपस्थित हुए। बहुत दुखद विषय है। बार बार भारतीय जनता पार्टी कहती है कि कुछ विषय जिन पे कभी राजनीति नहीं होनी चाहिए, उन विषयों पे भी हिंदुस्तान में कुछ पार्टी राजनीति करने का भरसर प्रयास कर रही है। उनमें से एक विषय भारत की सेना का है, भारत की सेना के तरीकों का, भारत की सेना के गौरव का है। बड़े दुख के साथ हमें कहना पड़ रहा है कि आप सबने देखा कि समय-समय पर कई पॉलिटिकल पार्टी, जिसमें खास करके congress और आम आदमी पार्टी प्रधान है, उन्होंने समय-समय पर भारत की सेना को लेकर कंट्रोवर्सीज खड़ी की। भारत की सेना को लेकर के जिस प्रकार का वातावरण बनाया है, कहीं ना कहीं it belittles the Indian army, और इंडियन आर्मी जिसको लेकर हमारे मन में किसी प्रकार की शंका नहीं है, हमारे मन में किसी प्रकार का डाउट नहीं है, जबरन लोगों के मन में शंका उत्पन्न करने का प्रयास ये आम आदमी पार्टी और congress पार्टी समय-समय पर करती रहती है। संजय सिंह जो आम आदमी पार्टी के सांसद हैं और कुछ अन्य सांसदों ने एक ट्वीट करके आक्षेप लगाया है इंडियन आर्मी के ऊपर, भारत की सेना के ऊपर की जो अग्निवीर स्कीम चल रही है उसमें जाति और धर्म के लिए एक कॉलम रखा गया है और जो एप्लीकेंट हैं उनके जाति और धर्म पूछे जा रहे हैं। जिस प्रकार की भाषा का प्रयोग इस ट्वीट में किया गया है और कुछ नेताओं का कहना है कि ये तो इंडियन आर्मी जो है ये जाति के आधार पर रिक्रूट करना चाहती है, पिछड़े और जो जनजातीय लोग हैं उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन करना चाहती है, उनके साथ भेदभाव करना चाहती है। दुख है इस बात का कि माननीय सदस्य अर्थात जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, क्या वो अनभिज्ञ हैं? क्या वो जानते नहीं हैं हकीकत क्या है? मैं बताता हूं आपको हकीकत क्या है। हकीकत है कि जो भारत की सेना है, इंडियन आर्मी, वो किसी भी कीमत पे धर्म के आधार पर या जाति के आधार पर रिक्रूटमेंट नहीं करती है। The Indian Army does not recruit as per the caste और the religion of the applicant. जाति और धर्म से कहीं ऊपर हिंदुस्तान की सेना है। फिर भी ये जो कॉलम है ये क्यों है? इसका उत्तर 2013 में देश के सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के पटल पे मिला।
एक इंडिविजुअल ने इस पे पीआईएल दाखिल किया था सुप्रीम कोर्ट में और कहा था कि जातीय और धर्म के आधार पर क्यों ये कॉलम होते हैं इंडियन आर्मी में। तो 2013 में ही एक सत्यपत्र अर्थात एफिडेविट सबमिट करके भारत की सेना ने सुप्रीम कोर्ट में अपने मत को स्पष्ट किया था और कहा था कि there is no role in the selection process as far as caste is concern. कोई रोल नहीं है, कोई भी इसमें धर्म और कास्ट के आधार पर सिलेक्शन का रोल नहीं है। किंतु एक प्रशासनिक अर्थात एडमिनिस्ट्रेटिव और संचालन या परिचालन, जिसको अंग्रेजी में ऑपरेटिव कहते हैं, ये एक ऑपरेटिव रिक्वायरमेंट है, यह एक प्रशासनिक या एडमिनिस्ट्रेटिव रिक्वायरमेंट है। 2013 में सुप्रीम कोर्ट में इंडिया की आर्मी ने कहा था। 2013 में किसकी सरकार थी? 2013 में मोदी जी की या भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं थी। उस समय स्पष्टता सुप्रीम कोर्ट में दिया जा चुका था इंडियन आर्मी द्वारा। क्या ये माननीय सदस्य नहीं जानते? क्या ये congress पार्टी नहीं जानती? क्या ये आम आदमी पार्टी नहीं जानती? फिर भी इंडियन आर्मी को अखाड़े में घसीट के लाना और उसके साथ दो दो हाथ करने की ये प्रवृत्ति उचित नहीं है। कहीं ना कहीं ये राजनीति करते करते देश की आर्मी को बदनाम करने का काम है। धर्म का जो कॉलम है क्यों मांगा जाता है? बहुत स्पष्ट रूप से आर्मी ने कहा है हमारे रिक्रूटमेंट प्रोसेस में धर्म का कोई स्थान नहीं। किंतु अनफॉर्चुनेटली अभाग्यवशत यदि कर्म क्षेत्र में युद्ध के समय किसी जवान को शहादत या वो बलिदान को प्राप्त हो जाता है तो उसकी जो अंत्येष्टि की जाएगी, उसके जो अंतिम क्रियाएँ की जाएँगी, वो कैसे की जाएँगी, ये निर्धारित करना भी सेंसिबिलिटी और सेंसिटिविटी के आधार पर होता है। इसलिए धर्म का एक कॉलम होता है। उसके बावजूद ये जानते हुए संजय सिंह और आम आदमी पार्टी और कुछ और नेताओं ने जिस प्रकार का सवाल उठाया है, ये कुलछित सवाल है, ये मन को कष्ट देने वाला सवाल है। बंधुगण, इंडिया की आर्मी में रिक्रूटमेंट का एक प्रोसीजर है और ये जो रिक्रूटमेंट का प्रोसीजर है यह कोई आज का बना हुआ प्रोसीजर नहीं है। ये प्री इंडिपेंडेंस के समय भारत स्वाधीन हो, भारत की स्वतंत्रता मिले, उससे पहले का ये प्रोसीजर चला आ रहा है। और ये जो पूरा प्रोसीजर है एक स्पेशल आर्मी ऑर्डर के अंतर्गत पोस्ट इंडिपेंडेंस के समय में इसे फॉर्मलाइज किया गया था और वही प्रक्रिया अभी भी चल रही है। जो special army order post independence के समय में फॉर्मलाइज किया गया, वही प्रक्रिया अभी भी चल रही है। उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन, no change has been made by the Modi government, किसी प्रकार का परिवर्तन मोदी सरकार द्वारा नहीं किया गया है। किंतु फिर भी जानबूझकर ये आम आदमी पार्टी की चेष्टा है और कुछ राजनेताओं की चेष्टा है कि सड़क पे आगजनी हो, जो युवा हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं एक अफवाह फैले, युवाओं के अंदर भ्रम की स्थिति फैले कि इंडियन आर्मी हमें रिक्रूट नहीं करना चाहती है, जाति के आधार पर देश को कैसे बांटा जाए और फिर आगजनी हो ताकि इनको राजनीतिक फायदा मिले। ये आम आदमी पार्टी, congress पार्टी और कुछ लोग चेष्टा कर रहे हैं। ये वो लोग हैं, ये arvind kejriwal वह व्यक्ति हैं जिन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक पे सवाल उठाया था। The people who doubted surgical strike by Indian Army yet again have resorted to ways unbecoming of an Indian. ये तरीके जिसमें इंडिया की आर्मी के ऊपर संदेह उत्पन्न कराना, इंडिया की आर्मी को इंडिया के सिटीजन्स के विरोध में खड़ा कर देना, लोगों को अपनी ही आर्मी के खिलाफ भड़काना, यह काम arvind kejriwal और कुछ राजनीतिक दल के लोग अपने स्वार्थ के लिए करते हैं। किंतु हिंदुस्तान की जनता बुद्धिमान है, कभी भी इस स्वार्थ में नहीं पड़ने वाली है। वो जानती है कि हमें इंडियन आर्मी पर, हिंदुस्तान की सेना पर पूर्ण विश्वास है। बंधुगण, बहुत बहुत धन्यवाद। कोई प्रश्न हो तो अवश्य पूछें।
सेम सवाल खड़े किए, उन्होंने ट्वीट करके बाकायदा कहा।
देखिए, हमने जो अभी सच्चाई यहां बयान किया है, the facts that we have stated here, ये उन सभी लोगों के लिए है जिनके मन में भारत की सेना के लिए किसी प्रकार का संशय है। For all those who feel that there is an iota of doubt against Indian Army, we have put the facts. The Indian Army has also issued a statement. Hindustan की सेना ने भी एक स्टेटमेंट इशू किया है। मुझे लगता है इसमें राजनीति करने की आवश्यकता नहीं है। धन्यवाद।